साथ मैं हूं सुमैरा खान। मौजूदा वक्त में सबसे बड़े वैश्विक संकट है कोरोना, जलवायु परिवर्तन, धराशायी होती अर्थव्यवस्थाएं, ग्लोबल हंगर। दुनिया के तमाम देश इन मुसीबतों से निपटने के लिए मंथन करते हैं। ग्लोबल लीडर आपस में मिलकर समस्याओं का हल तलाशते हैं। इटली के रोम में G20 शिखर बैठक हुई, दुनिया के दिग्गज लीडर यहां जुटे। ग्लास्गो में क्लाइमेट समिट होगी, वहां भी तमाम लीडर जा रहे हैं। लेकिन एक देश ऐसा है जो खुद को नया सुपर पावर होने का दम भरता है, वो इन शिखर बैठकों से नदारद है। ये देश है चीन। इसके सुप्रीम लीडर हैं शी जिनपिंग। आखिर चाइनीज मार्शल ग्लोबल स्टेज से दूरी क्यों बना रहे हैं? क्या चीन के अंदर जिनपिंग घिर गए हैं? ड्रैगन लैंड से डरावने सिग्नल आ रहे हैं। इस वर्ल्ड एक्सक्लूसिव रिपोर्ट में देखिए जिनपिंग का प्रोजेक्ट 6 वर्ल्ड एक्सक्लूसिव खुलासा।
危机的人间正道。自主选择弹种，在最短时间内。
समूचा विश्व इस लीडर पर नजर रखता है। पूरी दुनिया इस मार्शल के हर हथकंडे से वाकिफ रहना चाहती है, क्योंकि शी जिनपिंग की हर चाल शातिर होती है, घातक होती है, पड़ोसी देशों के लिए विध्वंसक होती है। ड्रैगन आर्मी के सुप्रीम कमांडर के खुराफाती दिमाग में हर वक्त बारूदी साजिश पनपती है। लेकिन जब महाशक्तियां एक मंच पर जमा हों, जब ग्लोबल लीडर एक स्टेज पर जुटकर विश्व बिरादरी की भलाई पर मंथन कर रहे हों, तो वहां चीनी राष्ट्रपति की गैर मौजूदगी क्या कहती है? क्या चीन की सुपर पावर बनने की सनक का the end हो गया? आखिर शी जिनपिंग ने ग्लोबल समिट से दूरी क्यों बना रखी है? ग्लोबल मंच से गायब क्यों है शी जिनपिंग? 21 महीने से एकांतवास में क्यों है Chinese marshal? Chinese phone diplomacy, dragon की डेंजरस कॉन्स्पिरेसी, क्या है माओलैंड का the land borders law?
जिनपिंग का प्रोजेक्ट 6, 14 कंट्री, हाइपर रिस्क। 21 महीने बीत चुके हैं, इसे तकरीबन 2 साल लंबा अरसा मानिए। शी जिनपिंग ने किसी बड़ी समिट में हिस्सा नहीं लिया। चीनी तानाशाह किसी इंटरनेशनल मंच पर खुद मौजूद नहीं रहे। उन्होंने वेबिनार में हिस्सा भले लिया हो, लेकिन जब बारी स्टेज पर आने की आई तो जिनपिंग कन्नी काट गए। आखिर मार्शल शी ग्लोबल समिट में क्यों नहीं जा रहे? कोरोना विलन की हिम्मत नहीं पड़ रही या माजरा कुछ और है? रोम के इटली में G20 सम्मेलन में दिग्गज लीडर जुटे। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, अमेरिका के राष्ट्रपति Joe Biden, German chancellor Angela Merkel, Canada के जस्टिन ट्रूडो और तुर्की के एर्दोआन जैसे दिग्गजों के बीच जिनपिंग नदारद रहे। यहां बताना जरूरी है कि चीन भी G20 के सदस्य देशों में शामिल है। ऐसे में चाइनीज प्रेसिडेंट शी जिनपिंग की गैर मौजूदगी सवालों में है। इसके अलावा ग्लोबल लीडर्स की दूसरी समिट स्कॉटलैंड में जलवायु परिवर्तन पर होने वाली है, उसमें भी जिनपिंग नहीं जा रहे, जबकि जलवायु परिवर्तन सम्मेलन में कार्बन उत्सर्जन को कम करने के लक्ष्य में चीन की भूमिका सबसे अहम है। प्रेसिडेंट jo biden ने क्लाइमेट समिट के दौरान जिनपिंग से अलग से मुलाकात की मंशा जाहिर की थी, लेकिन जिनपिंग ने ग्लोबल समिट से दूरी बना ली। चाइनीज मार्शल का ये कदम क्या कोई संकेत नहीं दे रहा? चीन के अंदर आखिर ऐसा क्या चल रहा है जिसमें जिनपिंग इतने बिजी हैं? हकीकत हैरान करने वाली है। ड्रैगन लैंड में विस्फोटक प्लान बन चुका है। एक दो देश नहीं, सीधे 14 देशों से टकराने की तैयारी है। किससे होगी ये भिड़ंत? कौन है चीन के टारगेट पर? ये देखिए। चीन अपने सभी पड़ोसी देशों को एक झटके में सबक सिखाने का फॉर्मूला बना रहा है। ये पड़ोसी कौन कौन है? चीन की जमीनी सीमा कुल 14 देशों से लगती है, जिसमें Bharat, Nepal, Bhutan, Vietnam, Mongolia, Myanmar, रूस, कजाकिस्तान, किर्गिस्तान, ताजिकिस्तान, उत्तर कोरिया, अफगानिस्तान, पाकिस्तान और लाओस शामिल है। तो क्या इन सभी देशों में जमीन का भूखा ड्रैगन घुसपैठ की फिराक में है, या फिर इस बार विस्तारवादी बादशाह कोई नई चाल आजमाएगा? जानेंगे कायर पड़ोसी का नया वॉर ब्लूप्रिंट। मगर यह भी जानना जरूरी है कि चीन सिर्फ जमीन ही नहीं, समंदर को भी हड़पने की कोशिशें करता रहा है।
जिन देशों से चीन की समुद्री सीमा लगती है उनके नाम भी देखिए। चीन की समुद्री सीमा कुल 10 देशों से जुड़ती है, जिनमें Taiwan, Philippines, Indonesia, Vietnam, Malaysia, Japan, दक्षिण कोरिया, उत्तर कोरिया, सिंगापुर और ब्रुनेई शामिल हैं। चीन की समुद्री सीमा से लगे सभी देश ड्रैगन की विस्तारवादी नीति के सताए हैं। कभी न कभी किसी न किसी अखाड़े में ड्रैगन चुनौती देता रहता है। तो क्या पहला अखाड़ा समंदर ही बनेगा? चीन का the land borders law क्या है? क्यों चाइनीज सीमा कानून से पड़ोसी देश अलर्ट हो गए हैं? ये कानून अमल में कब आएगा? एक एक डिटेल चौंकाने वाली है। जिनपिंग के एकांतवास का सच भी सन्न कर देने वाला है। देखते रहिए ये स्पेशल रिपोर्ट।
अड़ी सोमवार से शुक्रवार शाम 6 बजे सिर्फ TV9 Bharatvarsh पर।